हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel HPGK with Vicky में। I hope सब बढ़िया होंगे और अपनी तैयारी को अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम chambadistrict को डिटेल से डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाली सभी एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होंगे। ये chambadistrict का फर्स्ट पार्ट रहेगा, जिसमें chambadistrict की जियोग्राफी को डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम chambadistrict को। तो सबसे पहले प्रश्न क्या बनता है गठन के बारे में। तो चंबा जिले का गठन कब किया गया था? तो चंबा जिले का गठन 15 अप्रैल 1948 को किया गया था। तो सब चंबा जिले का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो चंबा जिले का मुख्यालय है वो आपका चंबा जिले में। नेक्स्ट क्या पूछा जाता है कि जनगणना 2011 के अनुसार चंबा जिले की जनसंख्या दर कितनी है? तो वो आ गई आपकी 80 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि चंबा जिले की साक्षरता दर कितने प्रतिशत है? तो ओवरऑल himachalpradesh में चंबा जिले की साक्षरता दर आ गई आपकी बहत्तर पॉइंट सतारह प्रतिशत। तो सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? वो आ गया आपका चंबा जिला। नेक्स्ट हम चंबा जिले की ज्योग्राफी को हम डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। तो चंबा जिला himachalpradesh में उत्तर पश्चिम में स्थित है। चंबा के उत्तर में जम्मू कश्मीर और पूर्व में लाहौल स्पीति और दक्षिण में कांगड़ा जिले की सीमाएं लगती है। इसमें क्या बताया गया है कि जो चंबा के उत्तर में जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य की सीमाएं चंबा के साथ लगती हैं और पूर्व में लाहौल स्पीति जिले की और दक्षिण में का, कांगड़ा जिले की सीमाएं लगती है। चंबा जिले को कांगड़ा और लाहौल स्पीति की दो सीमाएं छूती हैं। हाथीधार चंबा जिले में स्थित है और ये कम ऊंचाई वाले शिवालिक पर्वत श्रेणी में आती है। तो एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि हाथीधार किस जिले में स्थित है? तो हाथीधार जो है वो आ गई आपकी चंबा जिले में। और ये कहाँ पर पड़ती है? ये पड़ती है आपकी शिवालिक श्रेणी में। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं चंबा जिले की घाटियाँ। चंबा जिले की घाटियों में सबसे पहले आ जाती है आपकी रावी घाटी। रावी घाटी को चंबा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। रावी नदी चंबा घाटी के बीचों बीच प्रभावित होती है। इन घाटी में मुख्यतः गद्दी लोग रहते हैं और चंबा में भरमौर, डलहौजी, खजियार आदि चंबा घाटी के प्रमुख नगर है। चंद्रभागा घाटी, चिनाब घाटी चंबा में स्थित है। भटियात और सिमता चंबा की सबसे उपजाऊ घाटी है। इसमें कहा क्या गया है कि जो आपकी रावी घाटी है वो चंबा घाटी के नाम से भी जानी जाती है और आपकी जो रावी जो नदी है वो चंबा घाटी के बीचों बीच मतलब एकदम जो बीच बीच होते हैं वहाँ से प्रभावित होती है। और चंबा घाटी में मुख्यतः सबसे ज़्यादा एसटी रहते मतलब गद्दी लोग रहते हैं। चंबा जिले के प्रमुख नगर कौन कौन से हैं? भरमौर, डलहौजी, खजियार, ये सभी चंबा घाटी के प्रमुख नगर हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं चंबा जिले की झीलों को। तो सबसे पहले आ जाती है आपकी मणिमहेश झील। मणिमहेश झील भरमौर उपमंडल में स्थित मणिमहेश झील बतालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ रक्षाबंधन को छोटा स्नान तथा राधा अष्टमी को बड़ा स्नान होता है। मतलब क्या होता है कि रक्षाबंधन जब होता है यहाँ तो यहाँ पर छोटा स्नान तथा अष्टमी को बड़ा स्नान, जिसे हम नौन के नाम से भी पुकारते हैं, मतलब किया जाता है। यहाँ गौरी कुंड जिसे हम महिला स्नान और शिव कुंड उसे हम पुरुष स्नान के नाम से भी जानते हैं। यहाँ से सात किलोमीटर दूर धनछो है। यहाँ शिव ने भस्मासुर से बचने के लिए शरण ली थी। नेक्स्ट झील कौन सी आती है आपकी? नेक्स्ट झील आती है गड़ासरू झील। गड़ासरू झील जिसकी परिधि है आपकी एक किलोमीटर, जिसकी ऊंचाई पैंतीस सौ पाँच मीटर है, जो चुरा झील के देवी कोठी के पास स्थित है। जो मतलब आपकी गड़ासुरी झील जो है वो चुरा झील के देवी कोठी नाम के पास स्थित है। नेक्स्ट आ गई आपकी खजियार झील। खजियार झील जिसकी लंबाई है जीरो पॉइंट पाँच किलोमीटर और ऊंचाई है आपकी उन्नीस सौ उनचास मीटर। खजियार को himachalpradesh का मिनी स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। इसे ये नाम पी ब्लेजर ने सात जुलाई उन्नीस सौ बासठ को दिया था। यह विश्व का एक सौ साठवां स्थान है जिसे मिनी स्विट्जरलैंड का दर्जा दिया गया है। यह स्विट्जरलैंड की राजधानी से छः हज़ार एक सौ चौरानवे किलोमीटर दूर है। यहाँ खज खजीनाग मंदिर भी स्थित है। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि खजीनाग मंदिर himachalpradesh में किस जिले में स्थित है, तो ये आ गई आपके चंबा जिले में। नेक्स्ट आ गई आपके पास कि लांबा झील। लांबा झील जिसकी ऊंचाई अठतीस सौ मतलब उनतालीस सौ बासठ मीटर है और ये सात समूहों मतलब झीलों का समूह है और ये भरमौर उपमंडल में स्थित है।
नेक्स्ट आ गया आपकी महाकाली झील। महाकाली झील जिसकी ऊंचाई छत्तीस सौ सतवंजा मीटर है और ये देवी काली को समर्पित है और ये चुराह तहसील के खुंडी में चांसुक पंचायत में स्थित है। चंबा जिले के मंदिरों को डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट में आता है आपका मणिमहेश मंदिर। मणिमहेश मंदिर जो है वो भरमौर में स्थित है, जिसका निर्माण मेरू वर्मन ने करवाया था। शक्ति देवी मंदिर, शक्ति देवी मंदिर चंबा के छतराड़ी में स्थित है और जिसका निर्माण मेरू वर्मन ने करवाया था। एग्जाम में हमारा प्रश्न क्या बनता है कि शक्ति देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो शक्ति देवी मंदिर जो है वो है आपका चंबा के छतराड़ी में स्थित है और इसे गुग्गा शिल्पी मेरू वर्मन का प्रमुख शिल्पकार था जिसने ये मंदिर बनाया था। ठीक है। और लक्ष्मणा देवी मंदिर, लक्ष्मणा देवी मंदिर भरमौर में स्थित है और यह मंदिर महिषासुरमणि दुर्गा को समर्पित है और यह मंदिर मेरू वर्मन के शिल्पी गुग्गा द्वारा बनाया गया था। गणेश मंदिर, गणेश मंदिर भरमौर में स्थित है और ये मंदिर मेरू वर्मन के समय बनाया गया था। नरसिंह मंदिर, नरसिंह मंदिर भरमौर में स्थित है और ये मंदिर मेरू वर्मन के समय बनाया गया था। हरिराय मंदिर, हरिराय मंदिर की स्थापना लक्ष्मण वर्मन ने की थी और ये मंदिर चंबा शहर में स्थित है। लक्ष्मी नारायण मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर चंबा शहर में स्थित है और इस मंदिर का निर्माण साहिल वर्मन ने किया था। ये छह समूहों का मंदिर है। गणेश कामेश्वर महादेव मंदिर, कामेश्वर महादेव मंदिर साहो और चमेशणी मतलब चंपावती मंदिर चंबा में स्थापित साहिल वर्मन ने की थी। गौरी शंकर मंदिर, गौरी शंकर मंदिर चंबा का निर्माण राजा युगांकर वर्मन ने करवाया था। बंसी गोपाल मंदिर, बंसी गोपाल मंदिर चंबा में है जिसका निर्माण राजा बलभद्र वर्मन ने 1945 ईस्वी में करवाया था। सीता राम मंदिर, सीताराम मंदिर चंबा में स्थित है जिसका निर्माण राजा पृथ्वी सिंह की नर्स दाई मतलब बाटलू ने करवाया था। हिडिंबा देवी मंदिर, हिडिंबा मंदिर चंबा के महला में स्थित है और इसका निर्माण राजा पृथ्वी सिंह की नर्स बाटलू ने करवाया था। चौरासी मंदिर, चौरासी मंदिर चंबा के भरमौर में स्थित है और ये चौरासी मंदिरों का समूह है। राधा कृष्ण मंदिर, राधा कृष्ण मंदिर चंबा में स्थित है और जिसका निर्माण 1825 ईस्वी में जीत सिंह की रानी राधा ने करवाया था। अब हम चंबा शहर के प्रसिद्ध महल को डिस्कस करते हैं। तो अखंड चंडी महल चंबा में स्थित है और भरमौर कोठी भरमौर में स्थित है। चंबा जिले के किले कौन कौन से हैं? तारागढ़ किला भटियात, जो कि नूरपुर के राजा जगत सिंह द्वारा द्वारा बनाया गया है। गणेशगढ़, लोधरगढ़ किला, जिस, जिसे सुनता गणेश बर्मन द्वारा निर्मित किया गया है। अगर ये वीडियो आपको एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you. जय हिंद, जय हिमाचल।